नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं ek news 24। देखिए, बिहार में बड़ा खेला होने जा रहा है और ये खेला और कोई नहीं बल्कि इस बार बीजेपी और पशुपति पारस करने जा रहे हैं। पशुपति पारस को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जिस खबर के बाद चिराग पासवान की पार्टी में बड़ा खेला हो सकता है। जी हां, खबरें जो निकलकर सामने आ रही है हम आपको आज बताने जा रहे हैं पशुपति पारस से जुड़ी हुई सबसे अहम खबर, जिसके बाद चिराग पासवान भी टेंशन में आ गए हैं, क्योंकि बीजेपी ने अब पशुपति पारस के साथ बड़ा खेला कर दिया है। बीजेपी और पशुपति पारस दोनों मिलकर चिराग पासवान की राजनीतिक करियर को खत्म करने की शुरुआत कर दिए हैं और अब पशुपति पारस जो हैं वो राज्यपाल बनने जा रहे हैं। जी हां, बीजेपी ने अब ये घोषणा कुछ ही घंटे बाद कहें या कुछ देर बाद कहें करने वाली है और पशुपति पारस कौन से राज्य के राज्यपाल बनाए जाएंगे, आज हम इसको भी आपको बताने जा रहे हैं। देखिए, बिहार में किस तरीके से चाचा भतीजे के बीच में लड़ाई हुई थी ये आप सब जानते हैं। किस तरीके से जब चिराग पासवान की पार्टी टूटी थी उस समय बीजेपी बड़े गुपचुप तरीके से ही सही पशुपति पारस के सर पर हाथ रख के उन्हें सीधा सीधा केंद्रीय मंत्री बना दिया था। लेकिन उसके बाद लोकसभा चुनाव आते आते बीजेपी का सर्वे चौंकाने वाला आया और बीजेपी ने पशुपति पारस को किनारे कर चिराग के सर पर हाथ रखा। लेकिन अब चिराग पासवान बीजेपी के लिए सिर दर्द बने हुए हैं और यही कारण है कि अब बीजेपी जो है अपना गलती को मानते हुए पशुपति पारस की पार्टी को और पशुपति पारस को मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। बीते दिनों अमित शाह से पशुपति पारस की मुलाकात, जेपी नड्डा से मुलाकात, बीजेपी के बिहार के प्रदेश अध्यक्ष जायसवाल जी से मुलाकात, ये तीन ऐसे मुलाकात रहे जिसके बाद ये सब कुछ साफ हो जाता है कि अब पशुपति पारस की पार्टी को कुछ बड़ा देने जा रही है बीजेपी। और बीजेपी अब सिर्फ पशुपति पारस को ही नहीं बल्कि प्रिंस राज को भी सेट करने की तैयारी कर ली है ताकि चिराग पासवान पे नकेल कसा जा सके। देखिए, जेपी नड्डा का बिहार का दौरा, नीतीश कुमार के साथ बैठक और चिराग पर ऑपरेशन की तैयारी, ये तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो इस वक्त बिहार में गर्म है। लेकिन इसी बीच में अब पशुपति पारस को लेकर बड़ी जानकारी आ रही है कि पशुपति पारस जो है राज्यपाल बनने जा रहे हैं। सब कुछ तय हो चुका है।
बीजेपी कभी भी ये ऐलान कर सकती है, बीजेपी कभी भी नोटिस जारी कर सकती है कि अब पशुपति पारस को किस राज्य का राज्यपाल बनाने जा रहे हैं, तो हम ये भी आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले देखिए, बीजेपी प्रिंस राज को भी लेकर चिंतित है, क्योंकि प्रिंस राज एक युवा है, युवा नेता है। वैसे में बीजेपी चाहती है कि प्रिंस राज के भी कंधे पर बिहार की बड़ी जिम्मेदारी दी जाए और नीतीश कुमार जो इस वक्त मंत्रिमंडल का विस्तार करने वाले हैं, उसमें प्रिंस राज को भी जगह मिल सकती है, एमएलसी बनाए जा सकते हैं प्रिंस राज सुनील सिंह के जगह पर, उसके बाद उन्हें भी मंत्री बनाया जाएगा बिहार में। लेकिन पशुपति पारस को लेकर इस वक्त की बड़ी जानकारी, बड़ी खबर आ रही है कि पशुपति पारस जो है अब वो बहुत बड़ा काम करने जा रहे हैं बीजेपी के लिए और बीजेपी उन्हें वेस्ट बंगाल का राज्यपाल बनाने जा रही है। वही वेस्ट बंगाल जहां पर ममता बनर्जी की सरकार चल रही है, जहां पर लगातार इस वक्त बीजेपी जो है वो फ्रंट पर खेल रही है और ममता बनर्जी को पीछे ढकेल कर रखी हुई है। वहां के राज्यपाल बनने जा रहे हैं पशुपति पारस, जो हमें सूत्रों के हिसाब से जानकारी मिल रही है और सब कुछ तय हो गया है। पशुपति पारस को बेहद जल्द राज्यपाल वेस्ट बंगाल का बनाया जाएगा, जो हमारे सूत्र हमें जानकारी दे रहे हैं। और बीजेपी और पशुपति पारस चिराग पासवान के साथ बड़ा खेला करने जा रही है, क्योंकि चिराग पासवान इस वक्त जिस तरीके से बीजेपी के सामने ही कई शर्तें रख दिए हैं, उस शर्त से नाराज चल रहे हैं पशुपति पारस और बीजेपी। और यही कारण है कि पशुपति पारस और बीजेपी जो है अब पशुपति पारस को मजबूत करने की काम कर रही है और इसी कड़ी में अब उनकी पार्टी में जान फूंकने की तैयारी की शुरुआत हो गई है और पशुपति पारस को सीधा सीधा राज्यपाल बनाने जा रही है बीजेपी। तो इस वक्त की बड़ी खबर, जिसके बाद चिराग पासवान के खेमे में हलचल जो है वो बढ़ने वाली है, क्योंकि जैसे ही चाचा राज्यपाल बनेंगे वैसे ही चाचा की पार्टी में जान आ जाएगी और ये जान सबसे ज्यादा अगर खतरा का घंटी होगा तो चिराग पासवान और चिराग पासवान के पार्टी के लिए। तो ऐसे तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा ek news 24 के साथ। दीजिएगा इजाजत, धन्यवाद।